नमस्कार दोस्तों, आप सबका स्वागत है हमारे YouTube चैनल पे जिसका नाम है फाइंड माय न्यू जॉब। तो दोस्तों आज हम आपके लिए कितना अच्छा कोर्स लेके आए हैं, जिस कोर्स के अंदर अगर आप Freshers हैं, एक्सपीरियंस हैं, आप ये कोर्स कर सकते हैं। इस कोर्स के अंदर पहले आपको training देंगे, फिर आपकी placement करवाएंगे, फिर आपसे फीस लेंगे। तो दोस्तों सोचिए कितना अच्छा कोर्स है, स्पेशली उन लोगों के लिए जो अफोर्ड नहीं कर सकते। अगर मैं बात करूं जो एक्सपीरियंस लोग हैं उनको क्या करना है, एक्सपीरियंस है, उनका पैकेज कम है, उनको अपना पैकेज बढ़ाना है, तो वो पहले training कर सकते हैं। उनके लिए थोड़ी सी फीस है वो पे करेंगे, उसकी placement हो जाएगी और उसके बाद दोस्तों पूरी फी पे कर सकते हैं। दोस्तों कितना सही प्रोसेस है। इस वीडियो में हम जानेंगे इस पूरे कोर्स के बारे में, कैसे आप इसको ले सकते हैं। और दोस्तों अगर आपको ऐसी वीडियो हमारे चैनल पे चाहिए तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दें और दोस्तों इस वीडियो को जरूर लाइक कर दें। हम चाहते हैं दोस्तों इस वीडियो में हमारा लाइक का टारगेट 50 हो और वो पूरा हो जाए। तो दोस्तों इस वीडियो को जरूर लाइक करें जैसे ही आप ये वीडियो देखें। तो दोस्तों ये है हमारी website career camp coding ninja, इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया, आप सीधा क्लिक करके यहाँ पे आ सकते हैं। अगर दोस्तों हम बात करें इस वेबसाइट पे दो प्रोग्राम है, जैसा कि हमने बताया था, Freshers और प्रोफेशनल। तो दोस्तों ये दोनों प्रोग्राम अलग-अलग हम आपके साथ डिस्कस करेंगे। 9 मंथ्स के दोनों प्रोग्राम है। अगर हम बात करें Freshers की तो दोस्तों फ्रेशर के प्रोग्राम में आपको यहाँ पे 9 मंथ की जो training मिल रही है उसको फेजेस में डिवाइड किया गया है, जिसमें पहले 4 मंथ एक फेज में है, फिर 6 मंथ, then seventh eight, then phase 4 में नाइन्थ मंथ और फेज 5 में ninth month onwards. 9 month onwards means आपकी placement के बारे में डिस्कशन होगी। तो दोस्तों ये बेसिकली जो ये पूरी training है जो आपसे डिस्कशन होगी, अगर हम बात करें आप final year में हैं या रिसेंट ग्रेजुएट हुए हैं तो और आपका एक्सपीरियंस 15 मंथ से लेस है तो आप दोस्तों इसके लिए एनरोल कर सकते हैं। बहुत ही अच्छी training है क्योंकि pay only when you land a job, ये सबसे अच्छी बात है इसकी। पे आपको तभी करना है जब आपके हाथ में जॉब का ऑफर आ जाएगा। अगर दोस्तों बात करें ट्रस्ट की कि हम लोग कैसे कर सकते हैं, क्योंकि जो इनकी फीस है, जो डिडक्शन होगी वो आपकी सैलरी आने के बाद ही होगी। तो दोस्तों ये बहुत ही ट्रस्टेड है, इसमें ऐसा कुछ नहीं है, आप कर सकते हैं। आप, आप अपनी आर एन डी करके रिसर्च करके फिर इसमें एनरोल कर सकते हैं, बट हम सजेस्ट करेंगे कि आप इसमें एनरोल करें। और दोस्तों अगर हम बात करें, आप यहाँ पे देख सकते हैं dedicated placement team to help you land the best career opportunity. यहाँ पे मेंशन है, इन्होंने placement सेल बनाया है जो आपकी हेल्प करता है placement को लेने के लिए। और दोस्तों अगर हम बात करें यहाँ पे 170 प्लस इनके हायरिंग पार्टनर है, 50 plus opportunity every month, 20K plus average stipend for internship, 7.8 LPA average CTC for full time role दोस्तों अभी तक इन्होंने ऑफर किया है। और वही दोस्तों यहाँ पे टॉप कंपनीज मेंशन है, अमेजॉन, माइक्रोसॉफ्ट, वॉलमार्ट, गूगल, जितनी हमने कंपनीज आपको पहले भी बताई थी। और दोस्तों अगर हम बात करें एडमिशन प्रोसेस का, यहाँ पे पहले रजिस्ट्रेशन है, फिर ऑनलाइन टेस्ट है, फिर इंटरव्यू, फिर एडमिशन, फिर दोस्तों पेमेंट, ये सब चीज़ें यहाँ पे मेंशन है, ये सब चीज़ें आपको फॉलो करनी पड़ेंगी। अगर दोस्तों हम बात करें यहाँ पे पेमेंट प्लान, यहाँ पे दो हैं, स्टैंडर्ड और हैक। अगर हम बात करें आप सारी फीस एक साथ दे सकते हैं, और अगर आप चाहें तो पहले जीरो फीस देंगे, फिर 15% आपका जो सैलरी का होगा 3 ईयर तक डिडक्ट होता रहेगा, मैक्सिमम कैपिंग 3 लाख है। तो दोस्तों आपको जैसा सूटेबल करें आप उस हिसाब से इसको कर सकते हैं एनरोल। अगर हम बात करें ये सब चीज़ें यहाँ पे फीचर्स यहाँ पे मेंशन है जो आपको मिलने वाले हैं इस प्रोग्राम के अंदर।
वही कैलकुलेशन दोस्तों फीस की यहाँ पे नीचे ब्रेकअप आपको दिखाया हुआ है, जिस हिसाब से आपको सैलरी मिलेगी वो सब ब्रेकअप आपको नीचे दिया हुआ है। और यहाँ पे कुछ फ्रीक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चन है, अगर आपके दिमाग में कोई क्वेश्चन आता है तो आप यहाँ पे आके चेक कर सकते हैं। बहुत सारे क्वेश्चन इन्होंने यहाँ पे कवर किए हुए हैं। अगर दोस्तों हम बात करें प्रोफेशनल के लिए, यहाँ पे प्रोफेशनल इसमें कोई डिफरेंस ज़्यादा नहीं है। प्रोफेशनल के लिए मिनिमम सैलरी एट LPA देते हैं और आपका एक्सपीरियंस पंद्रह साल से ऊपर होना चाहिए। अगर हम दोस्तों बात करें आप एक्सपीरियंस है लेकिन आपका पैकेज नहीं बढ़ रहा, तो दोस्तों आप ये कोर्स कर सकते हैं। इसके बाद आपका पैकेज मिनिमम एट LPA तो लग ही जाएगा, इससे ऊपर जाना आपके ऊपर है, आप कितना अपने आपका कैलिबर बढ़ा के अपने इंटरव्यू क्लियर करके पैकेज ले सकते हैं। तो दोस्तों अगर हम बात करें इसका फेस यहाँ पे अलग थोड़ा सा डिफरेंस है। मंथ जीरो टू थ्री में इनका फेज वन है, phase two four to five, phase three six to seven. दोस्तों उसके बाद बात करें फेज फोर एट मंथ और फेज फाइव नाइन मंथ, उसके बाद सिक्स फेज भी है नाइन मंथ ऑनवर्ड। तो दोस्तों थोड़ा सा डिफरेंस है फेजेस में इन्होंने बनाया क्योंकि वो एक्सपीरियंसड है, वो Freshers हैं। और दोस्तों अगर हम बात करें यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे भी 150 प्लस हायरिंग पार्टनर है, 50 प्लस अपॉर्चुनिटी, यहाँ पे दोनों चीज़ें सेम दी हुई है। लेकिन जो सबसे मेन और इंपॉर्टेंट बात है दोस्तों यहाँ पे रजिस्ट्रेशन है, पेमेंट है, डॉक्यूमेंट चेक और आपका एडमिशन। ये दोस्तों यहाँ पे सिंपल प्रोसेस है। और साथ ही साथ यहाँ की फीस थोड़ी सी ज़्यादा है, स्टैंडर्ड में एक लाख पच्चीस है। और दोस्तों हैक के अंदर अगर आप फीस करते हैं तो आपको ट्वेंटी थाउजेंड देने पड़ेंगे। उसके बाद दोस्तों आपकी फीस डिडक्ट होगी आपकी सैलरी में से। यहाँ पे मैक्सिमम कैपिंग दोस्तों 3.6 लाख है। उसके बाद दोस्तों ये पूरा यहाँ पे एक्सप्लेन किया हुआ है कैसे आपकी फीस डिडक्ट होगी अगर आपकी सैलरी इतनी होती है। और साथ ही साथ दोस्तों अगर नीचे बात करें यहाँ पे फ्रीक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चंस हैं जो आप पढ़ सकते हैं, जो आप चीज़ें देख सकते हैं अगर आपके दिमाग में कोई डाउट हो। अगर फिर भी आपको दोस्तों कोई डाउट आता है तो आप दोस्तों यहाँ पे इनके कॉन्टैक्ट में जाके कॉन्टैक्ट अस में इनको मेल भी कर सकते हैं। अगर दोस्तों हम बात करें उसके बाद आप इसके लिए कैसे एनरोल करेंगे, क्या प्रोसीजर है दोस्तों, इसके लिए क्या होगा, आपका एक टेस्ट होगा। टेस्ट में वो चेक करेंगे कि आप फिट हैं इस एक्सटेंसिव कोर्स के लिए। इस टेस्ट के अंदर दोस्तों आपका एप्टीट्यूड और कोडिंग स्किल्स चेक होंगी। अगर बात करें ट्वेंटी मिनट्स का एक टेस्ट होगा जिसमें पंद्रह एमसीक्यू प्लस तीन कोड प्रॉब्लम होगी। तो दोस्तों ये है इसका टेस्ट। और साइन अप करने के लिए आपको कुछ नहीं करना है, फॉर्म फिल कर देना, इसके साथ आप साइन अप हो जाएंगे। तो ये था प्रोसेस कैसे आप दोस्तों Career Camp coding ninja के लिए कर सकते हैं अप्लाई। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक बटन में जरूर क्लिक करना, साथ ही साथ हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना क्योंकि हम आपके लिए ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियोस लेकर आते रहते हैं। धन्यवाद।